आज एक न्यू चैप्टर जो पेंडिंग था उसको ख़त्म कर लेते हैं, मतलब कि स्टार्ट तो करें पहले। Employee employee stock option plan, <clears throat> जिसको हम शॉर्टकट में क्या बोलेंगे सर? शॉर्टकट में बोलेंगे ESOP। कई बार ये चैप्टर बच्चे बोलते हैं सर ये कौन सा चैप्टर बोल दिया आपने, ESOP. तो ESOP का मतलब है Employee Stock Option Plan. हम इसके नाम को भी बाद में समझेंगे, पहले हम देख समझते हैं कि भैया ये क्या पंगा आ गया। अभी तक हमने चीज़ों को मतलब कि अभी सुन रहे थे, तो अब पहले देख ले कि ये बना कैसे और क्यों है ये। तो <clears throat> नॉर्मली मान लेते हैं एक सिंपल सा एग्जांपल, एक कंपनी मान लेते हैं, एक कंपनी मान लेते हैं, कंपनी मान लेते हैं हम, आपने नाम सुना होगा एक जेबीएल, जेबीएल आपने नाम सुना है जेबीएल? क्या बनाता है जेबीएल का क्या काम है? स्पीकर बनाने वाली कंपनी है, ठीक है। एकदम प्रैक्टिकल समझ देंगे इसको। जेबीएल स्पीकर बनाने वाली कंपनी है। अब इसके पास बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं, है कि नहीं? मतलब भाई एक बहुत बड़ा एक रिनाउंड अगर देखा जाए तो सोनी, जेबीएल ये एक बहुत अच्छे, या फिर आपका बॉस, ये बहुत अच्छे म्यूजिक सिस्टम बनाने के नाम से जाना जाता है। और भी बहुत सारी कंपनी है, लेकिन ये बहुत सबसे जो प्रीमियम कहते हैं ना, तो उसके अंदर ये कहीं ना कहीं आ जाते हैं। क्या कहना है बच्चों का? सर क्लियर है, ओके ठीक है। एक आजकल <clears throat> बड़ा ही फेमस जो था सोनी पे आता है, क्या नाम है, शार्क टैंक, ठीक है। तो अगर मैं थोड़ा सा स्टोरी बताऊं तो मैंने भी वहां देखा, तो उसके अंदर एक है अमन, मिस्टर अमन, अमन, इनका भी एक अपना खुद का बिजनेस है। बताओ कमेंट में कौन सा बिजनेस है इसका। मिस्टर अमन, शार्क टैंक में अलग-अलग शार्क आते हैं जिसमें से एक मिस्टर अमन है, इनका एक खुद का बिजनेस है, ठीक है। कौन सा है हमारा सर? बोट का, बिल्कुल सही। आपको पता है इनका एक अपना खुद का है B O A T, boAt company. और ये भी क्या है, स्पीकर बनाने वाली कंपनी है, ठीक है ना। ये भी स्पीकर बनाने वाली कंपनी है, यानी साउंड ये सारी चीजें बनाती है। और जो मिस्टर अमन है ना, और ये ज्यादा पुरानी कंपनी है और कम पुरानी कंपनी है? ये इतनी पुरानी कंपनी नहीं है, अभी आई है, मान लो रिसेंट, ज्यादा टाइम नहीं होगा, सात आठ दस साल जो भी मान लो, मुझे एग्जैक्ट डेट तो याद नहीं, लेकिन इतनी ही है। और जेबीएल जो है वो बहुत पुरानी, जब मैं छोटा था तब भी मैं सुनता था जेबीएल के स्पीकर, तो बहुत पुरानी कंपनी है। तो अमन बाय प्रोफेशन देखा जाए तो ये एक चार्टेड अकाउंटेंट है। तो अमन जो है पहले जब सीए बनने के बाद उन्होंने जेबीएल के अंदर जॉब किया। जेबीएल में अमन ने चार्टेड अकाउंटेंट थे, तो यहाँ पे वो एज अ वर्किंग नौकरी किया करता था। ये रियलिटी है, आप सभी ने भी कई बार उन्होंने डिस्कस भी किया है और बताया भी है, ये जॉब किया करते थे जेबीएल के अंदर। अब जॉब करने के बाद, और पहले कंपनी क्या था, जेबीएल और स्नाइजर नाइजर ये थे, ये महँगे प्रीमियम ब्रांड आया करते थे, लेकिन पब्लिक को मजबूरन महँगा खरीदना पड़ता था। उसके बाद अमन, जो मिस्टर अमन है, जो यहाँ जॉब किया करते थे, इन्होंने पहले यहाँ पे कुछ समय तक काम किया। काम करने के बाद सब कुछ सीख लिया यहाँ पे कि स्पीकर कहाँ से लाया जाता है, स्पीकर की क्या-क्या क्वालिटी होती है, साउंड कैसे अच्छा किया जाता है, और हर जगह जो था बोट का, क्योंकि चार्टेड अकाउंटेंट है तो बट ऑब्वियस है कि बहुत जूनियर लेवल पे तो नहीं काम कर रहा होगा, सीनियर लेवल पे काम कर रहा है। तो सीनियर लेवल पे काम कर रहा है तो वो सारी बातों को जान जाता है, कंपनी के क्या प्लान है, कंपनी के क्या प्रपोजल है, कंपनी किस तरीके से एडवर्टीजमेंट करती है, कंपनी कहाँ कहाँ बेचती है, सब चीज जान गया। जानने के बाद इन्होंने जॉब को छोड़ दिया। जानने के बाद इन्होंने क्या करा, जॉब को छोड़ दिया और एक अपनी कंपनी स्टार्ट कर ली, that is a boAt.
और आज देखा जाए तो बोट और जेबीएल आपस में कॉम्पिटिटर है एक दूसरे के। और देखा जाए तो जेबीएल का मार्केट शेयर इनफैक्ट इतना मतलब लगभग लगभग बराबर है, एग्जैक्ट मुझे डेटा याद नहीं है कितना है, लेकिन ये टफेस्ट कॉम्पिटिटर बन गया है, क्योंकि बोट के सेम स्पीकर, बोट के हेडफोन, बहुत सारी चीजें बोट हर चीज में है, वॉचेस है, ये सारी चीजें में है। तो <clears throat> देखा जाए तो जेबीएल का ऑनर जो था वो पछताता जरूर होगा, यार इस बंदे को नहीं रखता नौकरी पे तो कॉम्पिटिटर नहीं आता, तो बोलता भैया ये बंदा नहीं होता तो कॉम्पिटिटर नहीं आता। तो ऐसी दिक्कतें सारी कंपनी के साथ होता है, एक कंपनी के साथ नहीं, क्योंकि आप जहाँ पे काम करोगे वहाँ के सारे काम को सीखोगे तो बट ऑब्वियस है आप सोचोगे कि अपना काम स्टार्ट कर ले, अगर उस काम को आपको अच्छी समझ है तो। कुछ एक प्रोफेशंस होते हैं, प्रोफेशन के काम में नहीं किया जा सकता, लेकिन जो गुड्स जहाँ पे वहाँ पे तो होता ही होता है। अब जैसे डॉक्टर है तो ऐसा नहीं कर सकता कि भाई डॉक्टर अच्छा कर रहा है हम भी क्लिनिक खोल ले, भाई डॉक्टर तो डॉक्टर के ऊपर चल रहा है। जो प्रोफेशनल होते हैं उनका अलग है, जो गुड्स वाले चीजें होते हैं उस पर होता है। तो <clears throat> ये प्रॉब्लम बहुत फेस किया जा रहा था। और रियल प्रॉब्लम जो था, एक कंपनी है हमारा IT company that is Infosys, वो भी बहुत पुरानी कंपनी है, मिस्टर नारायण मूर्ति उनके फाउंडर है, वहाँ पे था। मैं एक प्रैक्टिकल आपको पता ही है और आप सभी को ये कहानी, ऐसा नहीं है मैं पहली बार बता रहा हूँ, आप सभी को ये कहानी पता है कि ऐसा हुआ है और इस तरीके से भैया ये दोनों आपस में क्या बन गए, कॉम्पिटिटर। इसको रोकने का एक अकाउंट्स के अंदर एक चालाकी मान के चलो किया गया। जब अब बोला कि भैया इसने इसके साथ एक बहुत बड़ा धोखा हुआ, तो अब जो ये कंपनी है कुछ ना कुछ तो अब बताओ, ये कभी भी किसी एम्प्लॉय को अपने पास अगर रखेगा तो ऐसा विश्वास नहीं करेगा जैसा विश्वास अमन पे किया था, और ऐसी सारी चीजें नहीं बताएगा जो उसको बता दिया इसने, तभी तो वो सेपरेट होके अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया सारी चीजें। तो अब ये अलर्ट रहेगा एम्प्लॉय को रिक्रूट करने में, एम्प्लॉय को अपने पास रखने में। सबसे पहले कंडीशन ये होगा कि भैया तुम मेरे पास आ रहे हो जॉब करने, तो जॉब कितने टाइम तक करोगे, यानी ये कंपनी चाहेगा कि हमें पहले ही डिसाइड हो जाए, कोई अच्छा एम्प्लॉय आता है तो उसी को मैं सब कुछ बताऊँगा जो मुझे पेपर पे लिख के दे दे कि मैं जॉब जो है 20 साल तुम्हारे साथ ही करूँगा, उसके अलावा मैं कहीं छोड़ के नहीं जाऊँगा। लेकिन ये चीजें लॉफुल देखा जाए तो एक्सेप्टेबल नहीं था, हम किसी को इस तरीके से बाउंड नहीं कर सकते, तो लॉ अलाउड ही नहीं करता था।
तो इसका दूसरा तरकीब निकाला गया। क्या तरकीब निकाला गया दूसरा, कि एक जो कंपनी है, क्या दूसरा तरकीब निकाला गया, मैं चैप्टर का नाम लिख देता हूं कि एक जो कंपनी है हमारा, कोई भी कंपनी है, अब इस कंपनी को अपने आप में एक थ्रेट है। थ्रेट क्या है कि कोई भी इसके पास जब एम्प्लॉय आएगा, कोई भी एम्प्लॉय, इसको हम एम्प्लॉय का नाम दे देते हैं, डबल ई से डिनोट कर देता हूं, और इसको हम एम्प्लॉयर यानी ई आर से डिनोट कर देते हैं। यानी कोई भी एम्प्लॉय या कोई भी एम्प्लॉयर जब आएगा, एम्प्लॉय जब आएगा काम करने, तो हम इस एम्प्लॉय को, इस एम्प्लॉय को कौन कहेगा सर, ये जो एम्प्लॉयर है वो इस एम्प्लॉय को एक सर्टेन कंडीशन देगा। हम ये तो नहीं कह सकते कि भाई तुझे 20 साल काम करना पड़ेगा, 20 ईयर के लिए तू मेरे पास गुलाम बन जा, ये तो नहीं कह सकते, ये लॉ एक्सेप्ट ही नहीं करता। तो इसने क्या सोचा, बोला कि देख भाई, मान लेते हैं हम फॉर एग्जांपल टाटा, टाटा का एग्जांपल ले लेते हैं। अब टाटा के पास तो बहुत पैसा है और अभी के टाइम पे टाटा मोटर एक बड़ी कंपनी है गाड़ी बनाने वाली। अब इसको एक ऐसा एम्प्लॉय चाहिए जो सारा बिजनेस को संभाले और हायर पे। इसका एक शेयर्स का प्राइस आज मान लेते हैं हजार रुपए है, वैसे तो ज्यादा होगा, आज मान लेते हैं मार्केट में एक शेयर का प्राइस कितना है, हजार रुपए, एक शेयर हजार। देख लेते हैं टाटा मोटर क्या चल रहा है। टाटा मोटर मेरे हिसाब से तो ज्यादा होना चाहिए क्योंकि मार्केट हाई पे है, तो उस हिसाब से ज्यादा होना चाहिए। शेयर्स 986 है आज, थोड़ा सा मान लो मोटा मोटी हजार ही है, वो 14-15 रुपए तो कल बढ़ जाएगा, परसों बढ़ जाएगा, हजार का। लेट सपोज आज मेरे पास ये जॉब के लिए आता है, मैंने बोला कि भैया तू मेरे पास जॉब करेगा, बोला हाँ जी जॉब करूंगा। इसकी सैलरी वैलरी सब तय कर दी गई, भाई तेरी सैलरी जो है मान लेते हैं 1 लाख रुपए महीने की होगी, महीने की 1 लाख रुपए। अब टाटा मोटर का कॉम्पिटिटर कौन है सर? मारुति है कि नहीं? मारुति नाम सुना है? ये भी कार बनाने की कंपनी है। अगर ये एम्प्लॉय यहां पे काम करता है, ये एम्प्लॉय यहां पे काम करता है और ये इस एम्प्लॉय को सारी चीजें पता है, तो अगर ये मान लो बाय चांस मारुति के पास इंटरव्यू देने चला जाए, तो मारुति वाला बोलेगा हम आपको एक लाख बीस हजार सैलरी देंगे या डेढ़ लाख सैलरी देंगे, ठीक है, और जो भी हम आपको सैलरी देंगे उस सैलरी के अकॉर्डिंग क्या है आपको और भी चीजें देंगे। यानी ये मारुति कंपनी एक लालच देगा इसको, और इससे हो सकता है ये यहाँ छोड़ के यहाँ चले जाए। तो यानी फिर से इसको एक थ्रेट है। इसने क्या स्कीम निकाला कि भैया एक काम कर, आज शेयर मैं तुझे इसके दस हजार शेयर दे दूंगा, और शेयर का प्राइस क्या है, तुझे खरीदने होंगे ये शेयर, शेयर का प्राइस कितने हैं, मैं तुझे ये दूंगा सौ रुपए, मेरा मार्केट में शेयर कितना चल रहा है, सौ, दस हजार रुपए मार्केट में शेयर का प्राइस ये है, दैट इज मार्केट प्राइस, और मैं तुझे वो शेयर दे दूंगा कितने का, सौ का। लेकिन मेरी एक कंडीशन है, उस कंडीशन को मानोगे तभी दूंगा ये मैं सौ का। उसने बोला कि आप मेरे पास कम से कम पांच साल काम करोगे तो, अगर आप पांच साल जैसे ही काम कंप्लीट कर लोगे तो हम आपको ये शेयर दे देंगे। तो अगर देखा जाए तो आप एक मन में कैलकुलेशन करो कि अमाउंट बनता है दस हजार इंटू में हजार, कितने बन गए, दस करोड़। दस करोड़ बनेंगे, कितने बनेंगे, एक करोड़, एक करोड़ बनेंगे ना, हाँ, एक करोड़ बन गया। और आपको पेमेंट कितना करना है, दस हजार इंटू में सौ, कितने पेमेंट करना है, यानी आपको मात्र दस लाख देने हैं और एक करोड़ का आपको मिल जाएगा। और शेयर तो ऐसा है कि अभी खरीदो और अभी बेचो, कहानी खत्म, पैसे आ जाएंगे तुरंत शाम तक। तो अगर ये कंपनी में पांच साल अपने बिता देता है तो इसको नब्बे लाख रुपए का तो सीधा सीधा बेनिफिट मिल रहा है, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है। अब ये एक बार जॉब पे लग गया और इसने छह महीने काम कर लिया, जहां छह महीने इसने काम किया, दो महीने किया, तो इसको सैलरी की लालच नहीं होगी। ये सोचेगा यार इस कंपनी को, अगर ये मान लो चार साल में है, चौथे साल में आ चुका है, अब इसका मालिक से लड़ाई भी हो जाता है या कुछ अनबन भी हो जाता है, तो भी सोचेगा यार बस एक साल कर लूं इसके पास, वो शेयर मेरे हाथ आया और मैं निकलूंगा यहां से। यानी हमने उसे जबरदस्ती नहीं, एक लालच देके उसे बाउंड कर दिया कि भैया तेरे को ये मिलेगा।
अब इस शेयर्स का प्राइस उस दिन उस दिन हो सकता है कि हजार की जगह पे दो हजार हो जाए, क्योंकि शेयर्स का प्राइस तो बढ़ता ही रहता है। कोविड में ये जो टाटा मोटर मैंने दिखाया ना, कोविड में जो हुआ था, ये शेयर था साठ रुपए का। कितना टाइम हुए कोविड को? चार साल, तीन साल, जो भी मान लो, चार साल मान लो, साठ रुपए। जिसने साठ रुपए लगाए थे आज उसके कितने बन रहे हैं? नौ सौ छियासी रुपए। जिसने लगाए होंगे हजार शेयर यानी साठ हजार, उसके बन गए नौ लाख अस्सी हजार चार साल में। तो देखो साठ हजार के नौ लाख बन गए। तो शेयर्स अच्छे हों तो उसके प्राइस बढ़ के बड़े पैसे मिल जाते हैं। तो हो सकता है उस दिन दो हजार प्राइस हो जाए। अब जब उस दिन दो हजार प्राइस हो जाएगा इसका और वैल्यू बन जाएगी इसकी तो। लेकिन इसको हमने प्रॉमिस कर दिया कि तेरे को भाई कितने का शेयर देंगे, सौ का ही देंगे। अब ऐसे सिचुएशन में यह भी हो सकता है, मैं कुछ शेयर्स का नाम बताऊं, आइडिया वोडाफोन उस टाइम पे अस्सी नब्बे रुपए का शेयर था, आज दस रुपए का है। ऐसा मत सोचो कि फायदा ही फायदा, आज तेरह चौदह रुपए का होगा मेरे ख्याल, तेरह चौदह रुपए, ये तो घट गया। इसलिए हमने कहा कि एम्प्लॉय, अब यहां पे स्टॉक का मतलब है भैया शेयर, स्टॉक का मतलब ये मत समझना दुकान में बिकने वाला सामान, स्टॉक का मतलब शेयर्स। ऑप्शन है कि आपकी मर्जी है कि आप खरीदें या ना खरीदें, ऐसा नहीं कि आपको खरीदना होगा। तो एम्प्लॉय क्या करेगा, अगर प्राइस आगे बढ़ चुका होगा तो इसको सस्ते में मिलेगा, बेनिफिट होगा तो वो तो खरीद लेगा, और अगर प्राइस जैसे डाउन हो गया तो वो मना कर देगा, भाई मैं तो नहीं लूंगा ये, क्यों मैं लॉस बियर करूं, क्योंकि डील महंगे पे कर रखी हो क्या पता उसने। तो इसलिए इस टॉपिक का नाम पड़ा ESOP. तो ESOP का मतलब है हम अपने एम्प्लॉय को शेयर्स देते हैं, और जो शेयर्स देते हैं नॉर्मली मार्केट प्राइस से सस्ते पे दे देते हैं, मार्केट प्राइस से सस्ते पे, वो कुछ भी सस्ता हो सकता है और डिपेंड्स ऑन कंपनी के लिए वो कितना वर्थफुल है। और ये ESOP मैंने बहुत सारे ऐसे कंपनी में, ऐसे प्राइवेट कंपनी में, सरकारी में नहीं मिलता ये, प्राइवेट में मिलता है। तो बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉय को देखा है कि सैलरी वैलरी तो छोड़ो, ESOP इतना सारा मिल गया ना, इतने उसकी वैल्यूएशन बढ़ गई है धीरे धीरे करके, धीरे धीरे करके, कि वो करोड़पति हो गया है, बहुत पैसा हो गया उसके पास, ऐसे वैल्यूएशन उसकी बढ़ गई है। तो अगर कोई प्राइवेट कंपनी में जॉब करता है, अच्छी कंपनी है, आप जा, जाते हो आगे, तो आपको अगर ESOP का ऑप्शन मिलता है तो मान के चलो वो आपको कहीं ना कहीं एड ऑन मिलता जा रहा है। और ESOP आपको सिर्फ इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि एम्प्लॉ-, मालिक चाहता है कि आप कभी छोड़कर ना चाहो इसको। तो इसके अंदर <coughs> कुछ बेसिक टर्म्स है। एक बार कई बार डिफरेंस आ जाता है, what is the difference between the ESOP and sweat equity. Sweat equity भी एम्प्लॉय को दिया जाता है, लेकिन उस केस में उससे हम पैसे नहीं लेते हैं, हम फ्री में दे देते हैं ये लोग। लेकिन ESOP के अंदर हम सर्टेन अमाउंट, एक बाउंडेशन का टाइम के इस टाइम के बाद होगा। तो इसके अंदर कुछ वर्ड्स हैं और कुछ आपको स्पेसिफिक टर्म्स हैं जो कि आपको पता होना चाहिए। जैसे मान लेते हैं, एक मैं एग्जांपल ले लेता हूं सिंपल सा। सबसे पहले तो ESOP का मतलब पता चल गया। अब हम कुछ एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो आज डेट है सर 18 तारीख, आज की तारीख ले लेते हैं 18/6/2024। इस दिन एक एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर के लिए मैं ई आर लगा रहा हूं, और एक एम्प्लॉय डबल ई लगा रहा हूं। एक एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय का इंटरव्यू लिया और इस दिन डील हुआ कि आपको जैसे कि 2025, 2026 और मान लो 2027 कि आपको अगर आप मेरे पास जॉब करते हो तो 31/12/2027 में आज सारी डील हो रही है बैठ के, आपको हमारी कंपनी के 10,000 शेयर दिए जाएंगे एट द रेट मान लो 50 रुपए का, और आज की डेट पे उसका मार्केट प्राइस है मान लेते हैं सौ, मार्केट प्राइस जो उस दिन है मान लो 100 रुपए है या मान लो 1000 रुपए है, जिस दिन है इस दिन का मार्केट प्राइस दे दिया। मार्केट प्राइस किस दिन का दिया मैंने आपको, 2027 को, ये कितने का होगा, 1000 रुपए का हो चुका है। एक मैंने मार्केट फेयर मार्केट प्राइस दे दिया आपको, ये डील डन हो गया। तो जिस दिन डील डन हुआ, किस दिन डील डन हुआ, इसको बोलेंगे हम ग्रांट डेट। ग्रांट, जिस दिन डील डन हो जाता है उसको बोलेंगे ग्रांट डेट। अब बताओ इसको कितने टाइम तक स्पेंड करना है, ये पूरा का पूरा टाइम इसको क्या करना है, यहां से यहां तक इसको नौकरी करना है। वो अगर बीच में छोड़ के चला गया तो क्या इसको ये वाला ऑफर मिलेगा? अगर वो 2027 से 2 महीने पहले भी छोड़ के चला गया तो क्या उसको ऑफर मिलेगा? ये नहीं मिल पाएगा। तो ये टाइम जो होता है उसको बोलते हैं वेस्टिंग पीरियड।
वेस्टिंग पीरियड। कुछ वर्ड है जैसे वेस्टिंग पीरियड आ जाएगा तो आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए वेस्टिंग पीरियड यानी जिस दिन हमारा एग्रीमेंट हो रहा है उसको कौन सा ग्रांट डेट, और जिस दिन हमारा जितने टाइम हमें बिताना है उसको क्या बोलते हैं, वेस्टिंग पीरियड। अब ये डेट है जिस दिन उसको शेयर्स खरीद सकता है, यानी इस दिन के बाद उसको ऑप्शन मिलता है, तो इस दिन को बोलेंगे वेस्टिंग डेट। इस डेट को क्या बोलेंगे हम? अब ऐसा नहीं है कि भाई काम छोड़ते ही बोले ला मेरे शेयर दे दे फटाफट से, बता कब खरीदना नहीं खरीदना, उसको समय देगी कंपनी कि भाई तुम ठीक है तुमने जॉब छोड़ दिया, लेकिन कंपनी चालाकी करती है, जैसे ही वो जॉब छोड़ने वाले होते हैं उस शेयर तो देती है, अगले और शेयर का लालच दे देती है कि इतने दिन और करो तो और मिलेंगे आपको। तो कंपनी बोलती है, लेट सपोज के कंपनी ने बोला कि भैया तुम्हें छह महीने का समय दिया गया इस डेट से कि छह महीने के अंदर अंदर कभी भी तुम खरीद लो जब तुम्हारे पास पैसा हो जाए। तो ये वो टाइम है जिस दिन उसके पास खरीदने का समय मिला, इसको बोला जाता है एक्सरसाइज, ठीक है। और जिस दिन कंपनी, इस दिन कंपनी ने फैसला कर लिया कि मैं खरीद लूंगा, इसको बोला जाएगा डेट। बेसिकली एक्सरसाइज का मतलब है कि आपने वो खरीदने का निर्णय बना लिया, वो आप खरीदने के लिए तैयार है। वो आपके बुक में भी ये सारे टर्म्स गिवन है, ठीक है। आप बुक में देखोगे तो स्टार्टिंग पेज पे आपको ये कुछ वर्ड्स गिवन होंगे, इस पे से कई बार थ्योरी पूछा जा सकता है कि ग्रांट, ग्रांट डेट, वेस्टिंग का मतलब जो समय होता है, vesting period, option, exercise, exercise period, intrinsic value, वो भी हम देख लेंगे। तो कुछ एक वर्ड है, हालांकि इन वर्ड का हमारे प्रैक्टिकल और न्यूमेरिकल क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं है, ये शब्द बस उसके बीच में आएंगे और उसको आप यूज करोगे, समझ रहे हो? ये बीच में आएंगे, बस आप उसको यूज। कोई बाहर आवाज लगा रहा था क्या? हाँ, एक मिनट।
तो यहां तक कहानी आपको समझ में आई क्या चल रहा है। हम सीधा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस और जर्नल एंट्री की बात करेंगे। इसके अंदर बेसिकली दो मेथड है, फेयर वैल्यू मेथड यानी मार्केट वैल्यू मेथड बोल सकते हो, और एक इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड। ठीक है, इंट्रिंसिक आपने अगर अभी एमेलगमेशन पढ़ लिया हो पहले तो इंट्रिंसिक का मतलब पता होगा कि हम एक एसेट्स डिवाइडेड बाय शेयर्स को लेके एक वैल्यू निकालते हैं, उसे इंट्रिंसिक वैल्यू बोला जाता है। हाँ, वैल्यू ऑफ शेयर्स में भी देखा होगा क्योंकि मैं लास्ट में करा रहा हूं सर। कह रहे हैं हुंडई भी आईपीओ ला रहा है। चलिए, तो हम ये समझ रहे थे सारी चीजें। अब हमारे एग्जाम में ये नहीं पूछेगा वेस्टिंग पीरियड क्या है, एग्जाम में ये नहीं पूछेगा वेस्टिंग डेट क्या है, एग्जाम में शायद पांच नंबर में क्वेश्चन आ जाए कि what do you mean by the ESOP. तो मैंने तो एक बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाया कि भैया ये ESOP होता है, बाकी आपको किताब में सेम वर्ड लिखे हुए हैं उसको आपने पढ़ना है। और एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है पहले उसकी हम जर्नल एंट्री समझ लेते हैं। मैंने क्वेश्चंस लगाए हुए आपकी किताब का ही, पहले हम जर्नल एंट्री को समझ लेते हैं कि भैया कैसे जर्नल एंट्री होगा। अब मान लो <laughs> एक कंपनी है, अब इस कंपनी का मैंने मान लो शेयर्स कितने का था, हजार रुपए का, और मैंने आपको ऑफर किया, सपोज ऑफर किया कि मैं आपको दे दूंगा ये तीन सौ में, तीन सौ में, या फिर मैं आपको ये शेयर दे दूंगा अपनी कंपनी के दो सौ में, मैंने ऑफर किया। और इसका फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू दस ही होते हैं शेयर का, दस रुपए एक रुपए, ज्यादा नहीं होता शेयर का। ये चीजें चल रही हैं और मैंने आपको एक एग्जाम्पल लेके आपको एक शेयर दिया जाएगा, मैं ये मान के चलता हूं एक शेयर आपको दिया जाएगा, सिर्फ एक शेयर के लिए हम डील कर रहे हैं, और आपको कम से कम चार साल टाइम स्पेंड करना है, फोर ईयर, या फोर ईयर से कम कर देते हैं क्योंकि एंट्री लंबी हो जाएगी, हमें सीखना है, तो मैं आपको बोल देता हूं दो साल, टू ईयर आपको टाइम स्पेंड करोगे तभी आपको ये मिलेगा, दो साल स्पेंड करने के बाद। अब यहाँ पे ऐसा भी होता है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं भाई मेरे को नहीं चाहिए शेयर, काम कर लेते हैं छोड़ के चले जाते हैं, तो उसके ऑप्शन जो होते हैं उसको बोला जाता है ऑप्शन लैप्स हो गए उसके। लैप्स का मतलब छूट गया कि भैया हमें नहीं करना, मैं नहीं ले रहा, जाओ। तो ऑप्शन क्या हो जाएंगे, वो लैप्स कहा जाएगा उसके अंदर, या उसने एक्सरसाइज किया ही नहीं। अभी एक हम बेसिक सा देखते हैं, तो सबसे पहले आप ध्यान दो, कंपनी को कहीं ना कहीं यहां पे लॉस है, और लॉस के साथ साथ कंपनी के ऊपर एक लाइबिलिटी भी बन रही है। सर लॉस कितना है कंपनी को? हजार वाली चीजें मैं 800 का दे रहा हूं, 200 का दे रहा हूं, तो कंपनी को 800 का लॉस है। और कंपनी को ये 800 रुपए अपने पास से ही कंपनसेट करना पड़ेगा, और वो भी 2 सालों में। तो जो कंपनी का लॉस हो रहा है ना 800, इस लॉस को बोलेंगे एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्सपेंस। क्या होगा ये? एक्सपेंस, कंपनसेशन एक्सपेंस, ये लॉस है। और क्योंकि उसको बाद में देना है तो उसको बोला जाएगा employee option outstanding, employee outstanding employee outstanding option scheme बोल लो, प्लान बोल लो, वो आपकी इच्छा है, what ever name call कर लो। यानी सर एक हमारे यहाँ खर्चा है जिसका नाम क्या होगा, एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्सपेंस, और एक हमारा है स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट भी बोल देते हैं कई बार, stock option outstanding, employee stock option outstanding भी बोल देते हैं। आपकी किताब में लिखा होगा, आपकी किताब में क्या वर्डिंग लिख रहे हैं, हर किताब में कई बार थोड़ा बहुत Employee Stock Option outstanding लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब कंपनी को इसको देना 2 साल के बाद है, तो कंपनी फर्स्ट ईयर में ये लॉस है, क्योंकि क्या बोला जाता है कि जब कभी हमारे कुछ ऐसे लॉसेस होते हैं तो उसको नंबर ऑफ ईयर में डिवाइड कर दिया जाता है। यानी हमें जो ये 800 रुपए का लॉस है या लाइबिलिटी है हमें, ये 2 सालों में हमें बियर करना है। कितने सालों में बियर करना है? तो हम इसको हर साल का मानेंगे, एक साल का हमारा खर्चा और लाइबिलिटी कितना होने वाला है, 400 रुपए। तो पहले साल हम जो करेंगे, क्योंकि खर्चा डेबिट होगा तो एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्सपेंस, मैं थोड़ा एब्रीविएशन यूज कर रहा हूं, आपकी किताब में है, समझ में आ जाएगा। और दूसरा क्या हो जाएगा, एम्प्लॉय स्टॉक आउटस्टैंडिंग, ओएस लिख रहा हूं, आउटस्टैंडिंग, ये एंट्री करेगा वो, कितने रुपए। और जो ये खर्चा है हमारा, इस खर्चे को ये होगा जिस दिन हमारा हुआ, और एंड में हमारा पी एंड एल बनेगा, तो एंड में इस खर्चे को हम कहां भेज देंगे, स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में। तो एंट्री क्या करेंगे हम, statement profit and loss account debit to employee compensation expense account के नाम से एंट्री कर देंगे। ये तो एक साल का हो गया। अब सेकंड ईयर आएगा, सेकंड ईयर भी हमें सेम एंट्री करना पड़ेगा, employee compensation expense account debit to ESOP outstanding account कर देते हैं इसको। अगेन चार सौ रुपए, ये चार सौ दूसरा, क्योंकि दो पार्ट में बांट दिया मैंने। और फिर एंट्री करेंगे हम statement profit and loss to employee compensation expense. Sir being क्या लिखने वाले हैं, इसका बीइंग भी बता देते हैं। बीइंग लिखेंगे हमारा, हमने ट्रांसफर, हमने ट्रांसफर नहीं, हमने एम्प्लॉय एक्सपेंस को हमने ड्यू करा और इसमें ट्रांसफर करा, फिर ड्यू करा और फिर ट्रांसफर करा, दो साल हो गए। ये हम फेयर वैल्यू मेथड कर रहे हैं, इंट्रिंसिक वाला बाद में करेंगे, मैं बताना भूल गया, दो मेथड्स हैं जिसमें से हम पहला मेथड कर रहे हैं फेयर वैल्यू मेथड। अब भाई समय बीत गया, अब एम्प्लॉय आएगा, अब मैं दोनों ऑप्शन बताता हूँ, या तो एम्प्लॉय आएगा या तो नहीं आएगा, मैं दोनों चीजें यहाँ पे लेके चलता हूँ। अभी पहली बार सोच लेते हैं एम्प्लॉय आया कि भैया मेरे को शेयर दो, शेयर दो, शेयर दो। मैंने बोला भाई शेयर दो तो पहले डील क्या हुई थी ये बताओ। बोला था डील ये हुआ था कि दो सौ रुपए दो और शेयर ले जाओ। मैंने बोला लाओ दो सौ रुपए, तो पहले मैं उससे क्या मंगवा लूंगा दो सौ, तो मेरे बैंक में पैसा आएगा, क्या एंट्री करूंगा bank account to share application, नहीं शेयर एप्लीकेशन, अलग अलग बुक में डायरेक्ट भी कर देते हैं, मैं तो सिंपल से करूंगा कि भैया तुम शेयर के तो पैसे ला रहे हो उसके हिसाब से चल लेंगे। अब तुमको कैपिटल देने का समय आ गया है, तो कैपिटल जब मैं दूंगा तो करूंगा शेयर एप्लीकेशन दो सौ, और इसमें हमारा नुकसान भी हुआ है और उस नुकसान के वैसे तो लाइबिलिटी क्रिएट कर चुके थे, तो अब ये लाइबिलिटी तो रहेगा नहीं जब हम आपको शेयर दे देंगे, तो इस लाइबिलिटी को खत्म करना चाहिए, तो हम क्या कर देंगे टू ESOP आउटस्टैंडिंग अकाउंट कितने रुपए आठ सौ जोड़ देंगे, टोटल कितना हुआ, मतलब सारी लाइबिलिटी खत्म करनी है ना। एक लाइबिलिटी ये बनाई थी आपने, एक लाइबिलिटी आपने ये बनाई है, दोनों को डेबिट करके खत्म करो। अब आपके बैलेंस शीट में लाइबिलिटी रहेगी नहीं। और टू में दे दोगे क्या आप इक्विटी, और भैया इक्विटी शेयर कैपिटल हमेशा प्रीमियम पे दस वाली चीज हम पंद्रह में बेचते थे तब भी इक्विटी शेयर दस पे ही होता था ना, तो फेस वैल्यू पे होगा तो आपको दस रुपए ही मिलेंगे। तो सर बाकी, बाकी का सिक्योरिटी प्रीमियम, बाकी का किसमें चला जाएगा सर सिक्योरिटी प्रीमियम, बाकी का किसमें चला जाएगा टू सिक्योरिटी प्रीमियम कितने नौ सौ एप्लीकेशन अमाउंट रिसीव और share application amount transfer to capital, क्योंकि भैया 10 वाला शेयर मैंने एक्चुअल में 1000 तो 990 रुपए का यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम माना जाएगा। हाँ, हालांकि मैंने आपसे 990 प्रीमियम नहीं लिए हैं, मैंने तो आपसे सिर्फ 190 ही लिए हैं प्रीमियम, लेकिन हमें टोटल में प्रीमियम यहाँ पे देखना पड़ेगा। बिल्कुल क्वेश्चन में हमेशा फेस वैल्यू गिवन होगा, नहीं गिवन होगा तो 10 मान लेना आप। ये तो तब है बात जब उसने शेयर ले लिए। अब मान लो ये बोलता मैं तो नहीं ले रहा शेयर, मुझे नहीं चाहिए भाई, अब लॉस फायदा जो भी हो रहा हो, तो अगर उसने बोला होता कि मुझे नहीं चाहिए शेयर, मुझे नहीं जरूरत है इस कंपनी के शेयर के, तो फिर वो क्या बैंक वाली एंट्री करता? नहीं करता। तो क्या ये वाली एंट्री करता? नहीं करता। लेकिन लाइबिलिटी तो जब वो लेने ही नहीं आए तो मेरी कंपनी के ऊपर लाइबिलिटी रही नहीं, तो उस लाइबिलिटी को खत्म करेंगे कैसे? ESOP आउटस्टैंडिंग अकाउंट डेबिट। समझना ये मैं तब कर रहा हूं जब वो शेयर लेने, तो डेबिट करके लाइबिलिटी खत्म। और क्योंकि मैंने अपना हर बार प्रॉफिट कम किया था तो अब मैं इस पैसे को वापस प्रॉफिट में डाल दूंगा। तो जब प्रॉफिट पुराना हो जाता है और हमें प्रॉफिट में डालना होता है तो उसके लिए हम जनरल रिजर्व का इस्तेमाल करते हैं। तो अब मैं वापस से प्रॉफिट एंड लॉस तो नहीं लिखूंगा, लेकिन मैं यहां पे क्या वर्ड लिख दूंगा, जनरल रिजर्व। क्योंकि profit statement profit and loss तभी लिखते हैं जिस साल होता है। उसके बाद अगर आपको कोई प्रॉफिट इधर से उधर करना हो तो आप उसके लिए जनरल रिजर्व का इस्तेमाल कर लेते हैं, क्योंकि जनरल रिजर्व प्रॉफिट का ही एक पार्ट है एक तरीके से। तो अगर उसने शेयर ले लिए तो भैया बात खत्म, अगर शेयर नहीं लिए तो जनरल रिजर्व में चला जाता। अब मान लो सपोज करो यहां पे दो मैं शेयर देता जनरल रिजर्व में, जितना हमारा लाइबिलिटी क्रिएट हुआ है 800 में अमाउंट लिखना भूल गया, जितना हमारा लाइबिलिटी क्रिएट हुआ। यहां तक फटाफट बताइए बच्चे कमेंट में कि सभी को समझ में आ रहा है यहां तक। रिया का कहना है कौन सी एंट्री कह रहे हो, यहां तक सभी स्टूडेंट बताइए समझ में आ रहा है आपको, क्लियर है यहां तक? अब भाई मान लो अगर दो शेयर होते हैं और बोलता मेरे को एक ही लेना है, एक नहीं लूंगा जाओ, तो फिर ये वाली भी एंट्री होती, वो भी एंट्री होती कि जो नहीं लिया उसको तो जनरल रिजर्व में डाल दिया क्योंकि वो चला गया, और दूसरा ये। यहां तक हर किसी को क्लियर है? कोमल का कहना है यस सर क्लियर है, क्लियर है।
रिया का एक डाउट आया था कि सर ये वाला पॉइंट तो एक बार बता दो मुझे। यहाँ तक बताओ क्लियर है तो आपके बुक में हालांकि दो ही क्वेश्चन है, लेकिन हम ज्यादा क्वेश्चंस कर लेंगे, तो एक क्वेश्चन आपका बुक का फटाफट से देख लेते हैं। देखिए ये वाला सवाल देखिए, इस सवाल को देखते हैं फिर एंट्री करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन समझिए कि हजार जेटा लिमिटेड हजार एम्प्लॉई हैं उसके पास, कितने एम्प्लॉई हैं, और दो स्टॉक ऑप्शन दिया जाएगा, यानी हजार एम्प्लॉई है, हर किसी को बोला भाई दो दो शेयर मिलेंगे। तो अगर मैं नंबर ऑफ शेयर्स निकालूं कितने मैं देने वाला हूं इस शॉप में, अगर सभी मान लेते हैं एक पल को, स्टार्टिंग में तो हम मानेंगे सभी खरीदेगा, क्योंकि मान लेते हैं सभी खरीद लेगा तो हजार एम्प्लॉई को देंगे और हर किसी को दो देंगे, तो कितने शेयर हमें बांटने पड़ेंगे, दो हजार शेयर। कितने बांटने पड़ेंगे, सिंपल सी बात है ना, आपने मांगे दो और टोटल हजार है, तो मुझे दो हजार शेयर बांटने पड़ेंगे सस्ते में। और ये बात है एक चार दो हजार अठारह की। बीस रुपए का एक देंगे when the market price ninety. मैंने फैसला किया कि मैं आपको ये शेयर दे दूंगा बीस रुपए में, और जबकि मार्केट प्राइस है इस पे नाइनटी, नब्बे रुपए का मार्केट प्राइस है, यानी आपको पचास का फायदा हो जाएगा। द वेस्टिंग पीरियड दे रखा है, वेस्टिंग पीरियड बताया था ना, इसीलिए सिर्फ ये वर्ड लिखवाए थे तो कि यूज हो जाए दो साल, यानी आपको दो साल तो नौकरी करनी ही पड़ेगी, दो साल से पहले नहीं छोड़ सकते। यानी इन खर्चों को जो मेरा नुकसान होगा उसको कितने साल में डिवाइड करेंगे, दो साल में। अगर वेस्टिंग पीरियड चार साल होता तो कितने साल में डिवाइड करते हैं, और चार बार मुझे वो एंट्री करना पड़ता है, हर साल में दो एंट्री, एक ड्यू की और एक ट्रांसफर की। Maximum exercise period one year, बोलता है कि भाई दो साल तक तो तुम्हें समय दिया, दो साल के बाद भी एक साल की मोहलत देते हैं कि खरीद लो मन करे तो, लेकिन अगर एक साल से बाद आओगे तो आपका एक्सरसाइज टाइम मतलब लैप्स हो जाएगा, वो तो खराब हो जाएगा। आठ सौ एम्प्लॉय एक्सरसाइज इकतीस तीन दो हजार इक्कीस, आठ सौ एम्प्लॉय ने बोला कि भैया हम खरीद लेंगे, यानी देख रहे हो हजार को दिया और दो सौ ऐसे निकल गए जो कि बोल रहा है आए ही नहीं।
अब रिमेनिंग ऑप्शन क्या हो गया, लैप्स। लैप्स का मतलब भैया अब उनको देना ही नहीं है। कहता है जनरल एंट्री और फेस वैल्यू दे दिया, नहीं भी देता तो मैं दस ही मानता इसका फेस वैल्यू। तो सबसे पहले तो आप लॉस को डिवाइड करोगे दो सालों में ना, तो अगर मैं यहाँ पे लॉस आपसे पूछूं जो कंपनी को होने वाला है लॉस, तो लॉस दैट इज एक शेयर पे आपको सत्तर रुपए का नुकसान होगा और टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आपके दो हजार हैं, तो आपको दो हजार इंटू सत्तर यानी एक लाख चालीस हजार रुपए का नुकसान होने वाला है। अब आप बोल सकते हो सर यहाँ तो आठ सौ लोगों ने ही लिया है, तो आप दो हजार क्यों बोल रहे हो, सोलह सौ लो। नहीं, ये तो आपको साल के एंड में पता चला है, ऐसा मत सोचो कि जिस दिन आप दोगे उस दिन पता चल जाएगा, ये तो साल के एंड में पता चला है। अब दो साल का है तो ईच ईयर में, ईच ईयर में जो अपना प्रोविजनिंग करोगे आप वन फोर्टी डिवाइडेड बाय दो साल है, तो इसके हिसाब से सत्तर हजार रुपए हर साल की आपकी क्या हो जाएगी प्रोविजनिंग। प्रोविजनिंग मतलब दो एंट्री जो करते थे, जैसे कि पहली entry employee compensation expense account debit to ESOP outstanding account, तो ये सत्तर हजार और सत्तर हजार हो जाना है, और जो तारीख होगा वो एंड में, तारीख क्या होगा एंड में, तो हमारा एक चार को है तो इकतीस मार्च दो हजार उन्नीस, और ठीक इकतीस मार्च दो हजार उन्नीस में statement profit and loss to employee compensation expense और सेवेंटी थाउजेंड। ये दो एंट्री आपको समझ में आई बताइए, ये दो एंट्री, इसका बीइंग, बीइंग मैं लिख नहीं रहा, टाइम थोड़ा चला जाएगा बीइंग लिखने में, इसलिए मैंने लिखा नहीं, मैंने ऑल्दो बता दिया है वही लिखना है। दो एंट्री समझ में आ गया। अब फिर से एंट्री करनी पड़ेगी कब, इकतीस तीन दो हजार बीस में अगेन एंट्री करना पड़ेगा आपको, कौन सा, एक तो ये एंट्री अगेन आपको करना पड़ेगा, ठीक है, और सर इसके खत्म होते ही फिर एक और एंट्री करना पड़ेगा। कौन सी एंट्री करोगे, ट्रांसफर करने का, ट्रांसफर करने का, क्योंकि कॉमन अमाउंट है इसलिए मैं इसका यूज कर लेता हूं। और ये भी कब होगा, अब इसने ऑप्शन कब लिया, लिख तो दिया, अच्छा वो आया।
ठीक है। अब 31 तारीख को ऑप्शन लिया जा रहा है, तो अब 31 तारीख को एक साल बाद हम एंट्री करेंगे 31/3/2021 में। 800 बोलते मुझे चाहिए, तो मैंने लाओ पैसे, तो एंट्री क्या होगी, bank account to share application. मैं इसका कैलकुलेशन नीचे लगा देता हूं भैया, 800 एम्प्लॉई हैं और उनको दो दिए गए तो 1600 हो गए, और हर कोई 20 रुपए लेके आएगा, तो यानी 3 लाख यही बनेगा ना, तीन बीस ही बनेगा ना, सोलह दूनी बत्तीस, एक जीरो ज्यादा लगा दिया, सोलह सौ इंटू बीस, हाँ एक जीरो ज्यादा लगा दिया, ठीक है। अब भाई तुम्हें शेयर कैपिटल दे दे, तो शेयर एप्लीकेशन और जो लॉसेस थे उसको डेबिट करके खत्म करो, लेकिन उतने ही लॉसेस आप डेबिट करके खत्म कर सकते हो जितनों ने लिए हैं। पहले तो लिए कितनों ने, सिर्फ 1600 नंबर हो गए 800, यानी 1600 इंटू में लॉस एक पे कितने का था, 70, तो 70, तो यहां पे आएगा ESOP आउटस्टैंडिंग, तो ये हो गया 32,000, और ESOP आउटस्टैंडिंग कितना लोगे आप, 1600 इंटू में 70, एक लाख बारह हजार। To equity share capital, equity share तो भैया हमें सीधी सी बात है 1600 और 10 रुपए फेस वैल्यू रखना है, तो ये कितने आ गए, एक लाख सोलह ही हजार आए, हाँ सोलह हजार, और बाकी का आ जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम, तो कितने 32,000 और प्लस एक लाख बारह हजार माइनस सोलह हजार, तो भैया एक लाख अट्ठाईस हजार। यहां तक समझ में आया? अब, अब उसकी एंट्री हमें करनी पड़ेगी जो लेने नहीं आए, उसके पैसे को कहां देना पड़ेगा, जनरल रिजर्व में। डेट सेम ही चल रहा है, तो हम फिर से करेंगे ESOP outstanding to general reserve, कितने 400 लोग, 2000 थे ना तो 400 इंटू में कितने 70, तो कितने हो गए, लो जी एंट्री खत्म। समझ में आया? ये वो लोग हैं जो कि नहीं मांगने आए, लेकिन उसके नाम का लॉसेस तो क्रिएट करके बैठे हैं ना, उसको जनरल पे। आप इसको चाहो तो कंबाइन भी कर सकते हो।
कौन सा 400? ये सोल 2000 थे टोटल। अब 2000 में से मान लो 1000 में से 800 ही लेने आए ना, 200 तो नहीं लेने आए, तो 200 को तो हर किसी को दो दो दिए थे, तो 400 शेयर्स, नंबर नहीं है, 400 शेयर्स का था। तो इस तरीके से आपका ये एंट्री हो जाएगा। आप चाहो तो इस एंट्री को कंबाइन काफी सारी किताब में, काफी सारे टेन ईयर में अलग अलग जगह पे कंबाइन कर सकते हैं। मैं इस शॉप को इसमें ऐड कर दूंगा और यहाँ नीचे एक और डाल दूंगा, क्या, जर्नल रिजर्व कंबाइन एंट्री। आपकी किताब में दो ही क्वेश्चन है, एक इससे छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन आपका फेयर मार्केट वैल्यू वाला क्वेश्चन ये इससे मतलब इसी टाइप का क्वेश्चन बनता है। एक इंट्रिंसिक वैल्यू वाला है जिसको कि हम अगली क्लास के अंदर कवर करेंगे, ठीक है। यहां तक किसी बच्चे को सर सिक्योरिटी प्रीमियम वाली एंट्री, सिक्योरिटी प्रीमियम पता है कैसे निकलता है? मार्केट प्राइस माइनस में face value, security premium is equal to security. तो मार्केट प्राइस क्या रखा था मेरे क्वेश्चन में? 90, फेस वैल्यू 10, तो सिक्योरिटी प्रीमियम 80, और कितने शेयर पे 80 हमारे? 80 इंटू में सोलह सौ शेयर थे ना, तो 1600 शेयर को मल्टीप्लाई करो तो 80 इंटू में 1600, तो 80 इंटू में 1600, तो ये देखो एक लाख अट्ठाईस हजार आपका बन रहा है। तो ऐसे मैंने यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम निकाल लिया है। क्लियर? किसी स्टूडेंट को डाउट? किसी स्टूडेंट को डाउट है तो बता दीजिए फटाफट, आपके एग्जाम के बहुत कम समय बचे हैं। मैं कल इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के बाद मैं कुछ एक चैप्टर के और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख के मैं अपलोड कर दूंगा कल मैं।